जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों, आज आपके लिए B.Sc 1st year के पहले पेपर अकार्बनिक रसायन इनऑर्गेनिक chemistry के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लाए हैं। यहाँ पे जो आपके क्वेश्चंस हैं वो उसी पैटर्न में डिस्कस किए जाएँगे जिस पैटर्न में आपको परीक्षा में मिलने वाले हैं। तो यहाँ पे एक चीज आपको ध्यान रखनी है कि जो आपके तीन पेपर chemistry के होंगे वो 50-50 नंबर के होंगे। तो यहाँ पे आइए जानते हैं कि अकार्बनिक रसायन के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन-कौन से हैं और कैसे आपको मिलने वाले हैं। जैसा कि पहले पैटर्न वाली वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया, यहाँ पे जो एनुअल सिस्टम होता है, वार्षिक जो आपका पैटर्न है, वहां पे प्रथम वर्ष में या फ़र्स्ट ईयर का जो पेपर होगा उसमें तीन सेक्शन आपको देखने को मिलेंगे। पहला सेक्शन जो होगा सेक्शन ए या खंड ए होगा, उसके अंदर बहुविकल्पी एमसीक्यू क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। ये 12 सवाल आएंगे जहां पे आपको अपने सवाल का एक सही विकल्प चुनना है और उसको वहां पे आंसर शीट में लिखना है। तो 12 सवाल है, एक एक नंबर का है, तो टोटल आपके 12 नंबर सेक्शन ए के होंगे। अब पहला सवाल दिया हुआ है पॉली अपवर्जन नियम के अनुसार, एज पर पाउलीज एक्सक्लूजन लॉ। तो यहां पे आपको चार विकल्प ए बी सी डी दिए हुए हैं। आपको देखना है कि कौन सा विकल्प, कौन सा ऑप्शन जो है वो पाउली के अपवर्जन नियम के अनुसार सही है, और जो आपको मिलता है वो आपको आंसर शीट में उत्तर पुस्तिका में सवाल नंबर एक के सामने डैश लगा के ए बी सी डी जो भी बैठता है वहां पे लिखना है। मान लीजिए यहाँ पे पहले सवाल के लिए ऑप्शन जो है विकल्प ए बैठता है, तो उत्तर में लिखेंगे आप first A, first dash A. Clear है? अगर ये ए सही हुआ तो बाकी आपको चेक करना है। इस तरह आपको अपनी उत्तर पुस्तिका में आंसर शीट में उसके उत्तर देने हैं। चारों विकल्प मत लिखना, सीधा क्वेश्चन का नंबर और उसके सामने जो विकल्प सही है वो डालना है। क्लियर है जी? आपको गलती नहीं करनी है, टाइम बचाना है। दूसरा सवाल है जी, चुंबकीय क्वांटम संख्या से क्या ज्ञात होता है, यानी कि जो मैग्नेटिक क्वांटम नंबर होता है उससे आपको क्या इंफॉर्मेशन मिलती है। तो यहाँ पे ए बी सी डी चार ऑप्शन है, चार विकल्प है, इनमें से जो भी सही है वो आपको चुनना है। और हाँ, उत्तर के लिए परेशान ना हो, हम लोग अ, अगली वीडियो में जो आपका पेपर सेकंड आएगा, है ना जी, सेकंड पेपर की जो आपकी वीडियो आएगी वहां पे पहले पेपर के आपको आंसर मिल जाएंगे। तब तक आप प्रैक्टिस तो कीजिए।
तीसरा सवाल है जी, इलेक्ट्रॉन जैसे छोटे कणों की स्थिति और गति को साथ साथ सही से ज्ञात नहीं किया जा सकता है, यह सिद्धांत है। यानी ये परिभाषा दे दी है आपको, डेफिनेशन दे दिया है, बस ये पूछ रहा है कि ये जो स्टेटमेंट है, जो ये कथन है, परिभाषा है, ये किस, कौन सा सिद्धांत होगा। इन चारों में से आपको सही विकल्प चुनना होगा। चले आगे, चलिए फिर चौथे क्वेश्चन पर पढ़ते हैं। Na प्लस किसके सम इलेक्ट्रॉनिक है? तो यहाँ पे आपको देखना है कि Na प्लस में जितने इलेक्ट्रॉन है उतने ही electron A B C D में से किसके पास होंगे, यानी कि आपको Na प्लस का आइसो इलेक्ट्रॉनिक को ढूंढना है, कौन सा होगा जिसमें Na प्लस के समान इलेक्ट्रॉनों की संख्या होगी। क्लियर है जी। सबसे अधिक ऋण विद्युतीय तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है, तो यहाँ पे चार इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दिए हैं, आपको देखना है कि इनमें से कौन सा सबसे अधिक ऋण विद्युतीय तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा। यहाँ पे एक हिंट मैं आपको देके जाता हूं, आपको ये स्मरण होगा नहीं है तो याद रखिएगा कि पूरी आवर्त सारणी में सबसे ज्यादा जो ऋण विद्युतीय तत्व होते हैं वो हैलोजन होते हैं, समूह सत्रह के तत्व। क्लियर है? तो बस इतना हिंट काफी है, जो जानते हैं नहीं जानते हैं वो प्रयास कीजिए, तो अगली वीडियो में आपके इसके आंसर मिल जाएंगे, तब तक आपको प्रैक्टिस करते रहना है। अगला है जी, आवर्त सारणी में बाएं से दाएं जाने पर धात्विक गुण जो है वो बढ़ता है, घटता है, स्थिर रहता है, पहले घटता है या फिर स्थिर हो जाता है, इनमें से एक ऑप्शन आपको चुनना है। क्लियर है जी, कौन सा सही विकल्प है ये आपको देखना है। द्वितीय आवर्त के तत्वों को क्या कहते हैं? तो इन चारों में से आपको देखना है कि भाई किसको द्वितीय आवर्त के साथ में आप मिला सकते हैं, कौन सा सही है। आठवां है जी, आधुनिक आवर्त सारणी के नियमानुसार तत्वों के आवर्ती गुण किसके आवर्ती फलन है? तो ये तो भाई स्टेटमेंट है, कथन है आधुनिक आवर्त सारणी का, है ना जी। तो आपको देखना है परमाणु भार होगा, परमाणु क्रमांक होगा, ऋण विद्युतता होगा या फिर समस्थानिक होगा, कौन सा यहाँ पे विकल्प सही है। अगला है जी, कौन सा तत्व संक्रमण तत्व है? लिथियम, सीजियम, आयरन, फ्लोरीन, तो इनमें से आपको बताना है कि कौन सा ट्रांजिशन या संक्रमण तत्व है। रेडियोधर्मी तत्व है, तो यहाँ पे रेडियो एक्टिव एलिमेंट कौन सा है वो इन चारों में से आपको चूज करना होगा। अगला है जी, एसिटिलीन, एथिलीन, मीथेन में संकरण होता है, तो यहाँ पे आपको एसिटिलीन, एथिलीन और मीथेन के जो कार्बन होंगे वो कार्बन के अंदर कौन सा संकरण पाया जाता है, उन तीनों के लिए आपको यहाँ पे सही विकल्प चुनना है। बारहवां है जी, O two minus one, O two plus one, N two CO के आबंध कोटि के मान होंगे, यानी कि बॉन्ड ऑर्डर बीओ बताना है आपको इन चारों का क्या होगा। क्लियर है जी? तेरवा है जी N A F N A C L N A B R N A I के सह संयोजी लक्षण के बढ़ते हुए क्रम में व्यवस्थित करें। यानी आपको यहाँ पे देखना है कि किसके अंदर सह संयोजी लक्षण ज्यादा है, किसके अंदर कम है, तो वो जो कौ, कौन सा क्रम यहाँ पे सही बैठेगा इन चारों के लिए। हीरे में कार्बन परमाणु परस्पर किस विन्यास में रहते हैं, तो यहाँ पे आपको बताना है कि कौन सा कॉन्फ़िगरेशन होता है डायमंड में कार्बन एटम के लिए। C U S O four into five H two O, एक ये आपका जलीय कॉपर सल्फेट है। इसमें पूछा है कि भैया कौन सा बंद होता है, तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, आपको बताना है कि कॉपर सल्फेट जो जलीय कॉपर सल्फेट होगा उसके अंदर कौन कौन से बंध होते हैं। इन दोनों के मध्य विकर्ण संबंध है, तो यहाँ पे ये चार दिए हुए हैं, इन चारों में से आपको बताना है कि किस तत्व के बीच में विकर्ण या डायगोनल रिलेशनशिप होता है। देखिए यहाँ पे 16 क्वेश्चन दिए हैं, थोड़े चार क्वेश्चन आपको एक्स्ट्रा दिए हैं, करने तो 12 ही हैं, 12 ही आएँगे, लेकिन जो संभावना बन सकती थी उसके आधार पे चार क्वेश्चन अतिरिक्त या एक्स्ट्रा दिए हुए हैं। माइंड मत कीजिएगा, वहाँ पर 12 ही मिलेंगे, वहाँ पर छूट नहीं होगी, केवल यहाँ पे प्रैक्टिस करा रहे थे इसलिए चार क्वेश्चन आपको एक्स्ट्रा दे दिए। अब बात करते हैं खंड बी की, यहाँ पे सेक्शन बी की, जहाँ पे शॉर्ट आंसर यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न आपको मिलेंगे, यहाँ पे आपको लिखना है। तो यहाँ पे आपको कोई छह सवाल करने होंगे और यहाँ पे चॉइस मिलने वाली है आपको, और हर एक सवाल जो है वो तीन नंबर का होगा। तो जब आप छह सवाल तीन नंबर के करेंगे तो कुल आपके नंबर होंगे अट्ठारह सेक्शन बी या खंड ब से। तो यहाँ पे पहला सवाल जो आपको मिल सकता है, संभावना है, वो रहेगा H2O द्रव है परंतु H2S गैस है क्यों, कारण बताओ। ये क्वेश्चन होते हैं और ये तो आते ही हैं जी। शॉटकी और फ्रेंकल दोषों को स्पष्ट करें, ये आपका क्रिस्टलीय ठोसों से है जी। NH3, H2O, CH4 तीनों में समान संकरण होता है sp3, लेकिन आकृति भिन्न भिन्न होती है क्यों, यानी कि आपको बताना है कि why NH3, H2O, CH4 all are all three are different in shape while they have sp3 hybridization. Explain. बंध कोटि और इसके महत्व पर प्रकाश डालें। What do you mean by bond order and its significance. तो वेस्पर सिद्धांत को उदाहरण सहित स्पष्ट करें। Explain VSEPR theory, V S E P R. Clear हुआ जी आपको? संयोजकता सिद्धांत वीबीटी और इसकी सीमाओं को बताएँ। Explain VBT and its limitation. सीमाओं का मतलब होता है दोष, तो यहाँ पे वीबीटी को बताना है आपको और उसके दोषों को लिखना है जी।
इलेक्ट्रॉन बंधुता से आप क्या समझते हैं? What do you mean by electron affinity? क्रिस्टलों की समन्वय संख्या क्या है और उसकी उपयोगिता लिखें। What do you mean by coordination number of the crystal and its utility. अगला जो संभावित सवाल बन सकता है, पॉसिबल क्वेश्चन हो सकता है, वो है डी ब्रोगली और हाइजेनबर्ग सिद्धांत से क्या समझते हो? What do you mean by de Broglie and Heisenberg principle. और टेंथ क्वेश्चन जो बन सकता है जी, वो बन सकता है विकर्ण संबंध स्पष्ट करें, describe diagonal relationship with example. तो यहाँ पे विकर्ण संबंध को आपको उदाहरण के साथ में स्पष्ट करना है। तो बच्चों सेक्शन बी में खंड ब में आपको कुल मिलेंगे 10 सवाल, जिसमें से करने होंगे आपको 6 सवाल। क्लियर है जी? अब बढ़ते हैं सेक्शन सी की तरफ। सेक्शन सी खंड से यहाँ पे आपको विस्तृत उत्तरीय यानी कि लॉन्ग आंसर वाले क्वेश्चन मिलेंगे। यहाँ पे आपको कुल 4 सवाल करने होंगे, कोई 4 सवाल करने होंगे और एक सवाल जो है वो 5 नंबर का होगा। तो इस तरह आपको मिलेंगे 20 नंबर। पहला सवाल जो बन सकता है वो ध्यान रखिएगा, यहाँ पे लॉन्ग क्वेश्चन में टिप्पणी और शॉर्ट नोट वाले क्वेश्चंस आते हैं, तो यहाँ पे आपको उनके पार्ट्स मिलते हैं, खंड मिलते हैं। तो जो यहाँ पे पहला जो बन सकता है वो बन सकता है कि भाई आबाउ नियम, फजान्स का नियम, हुंड और पाउली का नियम, इनको संक्षेप में वर्णन करें। ये आपको खंडों में, पार्ट्स में, लॉन्ग क्वेश्चन में इस तरह का क्वेश्चन दे सकता है। इसके 2 पार्ट हो, 3 हो या फिर 4 भी हो सकते हैं, डिपेंड करता है कि क्वेश्चन की नेचर या प्रकृति कैसी है। क्वेश्चन बन सकता है जी वो है हाइड्रोजन बंध क्या होता है, इसके प्रकार और उपयोगिता को संक्षेप में लिखें। What do you mean by hydrogen bond? Explain its types and its utility. संकरण से क्या समझते हो, वह प्रकारों को स्पष्ट करें। What do you mean by hybridization? Explain its types. अणुकक्षक एमओटी को स्पष्ट करें, वह इसकी सहायता से O2 plus CO की आबंध कोटि ज्ञात करें। Describe MOT, molecular orbital theory and find BO bond order of O2 plus and CO। यहाँ पे सीएन भी हो सकता है जी, ध्यान रखिएगा। पूरा लंबा क्वेश्चन है जी आपका ये एग्जाम के लिए। अगला जो संभावित सवाल हो सकता है वो है जी बार्न हाबर्ट चक्रीय प्रक्रम की आयनिक ठोसों में उपयोगिता का उदाहरण सहित वर्णन करें। देखो बच्चों, या तो बार्न हाबर्ट चक्रीय प्रक्रम के नाम से आ सकता है या फिर इस पे न्यूमेरिकल भी आ सकता है। तो ये क्वेश्चन आपको आना जरूरी है क्योंकि न्यूमेरिकल जो बनेगा वो यहीं से बनने वाला है जी। कि इस इनऑर्गेनिक अकार्बनिक रसायन में न्यूमेरिकल सिर्फ यहीं से निकलता है आपके सिलेबस के अनुसार। Explain Born Haber cyclic process in ionic crystals And its utility with example. तो आपको ये क्वेश्चन आना आवश्यक है। अगला है जी, आवर्त सारणी में समूह एक और दो के तत्वों की विशेषताओं को स्पष्ट करें। यहाँ पे समूह एक दो भी हो सकता है और एस ब्लॉक भी हो सकता है, ध्यान रखिएगा। यहाँ पे आपको स्पष्ट करना चाहूंगा बच्चों, आपके कोर्स में एस और पी ब्लॉक हैं, तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा एस ब्लॉक जो होता है उसके अंदर दो समूह दो ग्रुप होते हैं, समूह एक समूह दो, ग्रुप वन ग्रुप टू। तो ये अलग से भी दे सकता है या फिर एस ब्लॉक दे के भी पूछ सकता है। तो ये आपको आना जरूरी है। यहाँ पे उनके तत्वों की विशेषताएं पूछ सकता है या फिर एन ए या फिर एम जी दे के पूछ सकता है कि भाई बताओ इसको एस ब्लॉक के कौन से समूह में रखा जा सकता है। क्लियर है? और ये आपका लास्ट सवाल है जी, सातवां। इन सात सवालों में से आपको कोई से वहां पर चार सवाल करने हैं। बच्चों इस टाइप का एक क्वेश्चन आएगा जहां पे नाम देगा आपको, ये पदार्थों कंपाउंड्स या फिर यौगिकों के नाम हैं, कार्बाइड, फुलरीन, बोराजीन, डाइबोरेन, सिलिकेट, ये पदार्थ हैं, यौगिक हैं। तो यहाँ पे जब ये क्वेश्चन आपको इस तरह कोई नाम मिलेगा तो आपको वहां पे उसके बारे में बताना है कि इसका निर्माण, इसकी प्रिपरेशन कैसे कर सकते हैं और उसकी दो या तीन वहां पर आपको कम से कम रासायनिक गुणधर्म या फिजिकल प्रॉपर्टीज देनी होंगी। इससे आपका क्वेश्चन पूरा बन जाएगा। इतना अगर आप लिख देते हैं एग्जाम में संतुष्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे कुछ लोगों को दिक्कत हो सकती है। देखो भाई, ये पेपर जो बनाया है ये गैस पेपर है, संभावित सवालों का यहाँ पे निचोड़ दिया गया है कि अगर आप ये क्वेश्चन कर लेते हैं तो आप जानिएगा आपका परीक्षा, आपका एग्जाम बहुत बहुत अच्छा होने वाला। लेकिन यहाँ पे कुछ लोगों को दिक्कत भी रहेगी, संशय भी रहेगा, डाउट भी आएगा कि सर इसमें क्या उत्तर हो सकता है, इसमें हम क्या लिखें। तो भाई उसके लिए एक अलग से वीडियो आएगा जहां पे इन सवालों को डिस्कस किया जाएगा। आज की वीडियो में हम डिस्कस नहीं कर सकते थे, काफी लंबा वीडियो बन गया है सिर्फ क्वेश्चन क्वेश्चन आपको बताने में, है ना जी, सवाल सवाल ही तो बताएं, डिस्कस तो नहीं किया ना। लेकिन अगली वीडियो में मैं आपके क्वेश्चन शॉर्ट में, संक्षेप में डिस्कस करूंगा, वहां पे आपको क्लू दूंगा कि इस क्वेश्चन में क्या कैसे होना चाहिए। ठीक है जी, तो जुड़े रहिए हमारे साथ अगले वीडियो तक। जय हिंद।